पार्टी की ही एक महिला नीता ने दुश्कर्म करने का रोप लगा कर बहादरबाद थाने में मुकदमा दर्ज कराया था बतादे बहादरबाद थाने की पुलिस ने केश दर्ज कर जाज भी शुरू कर दी थी जिसको लेकर विधायव सुरेश राठोर का कहना था कि ये जूटा मुकदमा निकफाया गया है मेरी सामाजिक और राजनीतिक च्छवी को नुकसान पहुंचाने के लिए इस तरह के साज़ेश की गई है और अब इस मामले में शिकायत करता का एक चौकाने वाला बयान सामने आया है जो मुकदमा मैंने कराय था वो मैंने 31 तारिक को वापस ले लिया है और मुझे इस पर कोई कारवाई नहीं कर दी है साथी रविदास अचारे सुरेश राठोर से उन्होंने माफी भी मांगी कि मुझसे जो गलती खुई है उसके लिए मुझे शमा कर दे इसमें किसी का मतलब कोई दबाव नहीं है, किसी का कोई दबाव नहीं है, यह मैंने खुद मेरा ही है, नहीं है, कि मैंने खुद वापसी लिया है जो विधैक सुरे राठोड जी है, रविधार चारी है, जो उनकी मतलब मेरे से कोई गलती हो गया हो, मुझे शमा करना और आगे से कोई कारवाई नहीं करना चाहती मैं रिशिकेश में आयुजित कॉंग्रेस के विचार मन्थन शीवर के दूसरे दिन कोर कमेटी और महिला कॉंग्रेस संगठन समेथ कई एकायों की बैठक हुई, जिसमें विधान सबाद चुनाव में जीत का सहरा सर पबानने के लिए जिम्मधारियों की गटरी पददिकारिय को सौब दी गई, हाला कि ये बात अभी साथ नहीं हुई है कि किस पददिकारी को क्या जिम्मधारी सौपी गई है, वहीं विचार मन्थन शीवर में शामिल हुए कॉंग्रेस के वरिश चुनेता और पूर्व प्रदेश रध्यक किशोर उपाध्याय का दावा है कि जनता ने बीजेपी पर विश्वास करके देख लिया है, अब 2022 के चुनाव में जनता का भरोसा फिर से कॉंग्रेस जीत कर दिखाईगी और इसके लिए हर वो मुद्दा उठाए जाएगा जो जनता से जुड़ा हुआ है, यहीं नहीं सत्ता में आने के बाद समस्याओ का भी समध भान किया जग जाएगा और साथ ही जिससे कॉंग्रेस पर लगतार जनता का भरोसा बना रहे। जो एक हमारी साथ हल से जादा परानी पार्टी है, उसको आद्वनिक्ता से जोलने का गाम किया था, इस काम को पहले राजीव जी ने किया, राजीव जी ने 1984 के लोगसभा चुनाओं में उन्होंने सर्वे का नया उसको नहीं आयाम दी और उसके साथ में जो पार्टी का कि पिजारे जाने के लोगसभा चुनाओं में और उस चुनाओं का में यगकर ऐस्सा होतूँ, ठीक उसको आगे बढाने का काम सरोवन नगरी नैनिताल में नगर पालिका सबासत मनोज जगाती जैसे भी बहुत कम होंगे जो खुद दूसरों के घरों में जाकर अपनी तीन सदस्यों के साथ शहर में होने बाले बरसात से पैदा होने वाले कित पतंगों को खतम करने के लिए जो बीरा उठाया है वो काबिले तारीफ है यहां बता दें कि नगर पालिका सबासत मनोज जगाती और टीम के सदस्यों मनीश कुमार वैभब चंद्र ने बरसात में पन पे पनपने वारे मचरों कीड़े मकोडों जैसे से निजात दिलाने का बीरा उठा लिया है वहीं मनोज जगाती और उनकी टीम के राधा स्वामी सदसंग की तरफ से दी गई फॉगिंग मशीन से हर बॉट के मचरों कीडों से निजात भी दिला रही है एक गंटे ते तीन गंटे भी हो जादे कभी चार गंटे भी होता है और हम काफी इस पर फॉगिंग कर रहे हैं वजी यह है कि मैंने आपको बताया ने किस्से में बहुत ज़्यादा मक्षी मचरों होने लग गए हैं जंगलों में तीर्थ नगरी रिशकेश से बड़ी दुखत खबर सामध्या रखी है जहां मुंबई से मुनु किरेती के तपवन खूनने पहुंची दो युक्तियों सही तीन लोग गंगा नदी में जूब गए तीन लोग गंगा में नहाने उत्रे थे और घटना की सूचना मिलने पर पूलिस ने तीनों लोगों की काफी खोजबीन भी की मगर अब तक तीनों का कुछ भी पतान नहीं चल सका है रसल प्रभारी निरिक्षक मुनी किरोरेती कमल मोखन भंजारी ने बताया है कि मेल राय मधुश्री खुरसांगे अपूर्वा केल कर तीनों बोरी वली इस्ट उदब नगर मुंबई महराष्ट की निवासी थे ये लोग दोस्तों के साथ रिशिकेश घूमने आये थे और बुदवार की शान तपवन इस सेथ गंगा घात पर तीनों पहुंचे और तीनों गंगा की तेज धारा में आकर बहने लगे वहीं लोगों की चीक पुकार सुनकर मौके पर पुलिस पहुंची और तीनों लोगों की चानबीन में जुट गई है उत्राखन के पिथोड़ागड जिले के मुन सराई में आपदा प्रभावेत गाउं मवावी दवानी शत प्रतिशत वेक्सिनेशन वाला पहला गाउं बन गया है स्वास्ते विभाग की टीम बदहाल रास्तों के बीच 9 किलोमेटर की पैदल दूरी नापकर मवानी दवानी गाउं पहुंची और ग्रामिनों का टीका करन किया मवानी दवानी को छोड़ कर अब तक किसी भी आपदा प्रभावेत गाउं में 120 वेक्सिनेशन नहीं हुआ है पता दें बंगापानी श्वेत्र के आपदा प्रभावेत गाउं मवानी दवानी स्मीमान जिले का पहला गाउं बन गया है जहां पर हर व्यक्ति को टीका लग चुका है और इस गाउं ने सौफ वीजदी वेक्सिनेशन का रिकॉर्ड बना दिया है मैं ग्राम प्रधान मुन्नी देवी ने बताया कि गाउं के 18 साल से ज्यादा उम्र के 262 पुरुष और 240 महिला और 3 दिव्यांग सहीर 505 लोगों का स्वास्य विभाग ने वेक्सिनेशन किया है कहा गया है कि अब गाउं में निवास करने वाले हर व्यक्ति को टिका लग चुका है उत्तरकाशे से बड़ी खावर सामने आ रही है दरसल वन विभाग दरोगा को निलंबित कर दिया गया है जानकारी के नुसार वन दरोगा की तरफ से महिला वन कर्मी से अभद्दता और अपत्ति जनक टिपनी करने का मामला सामने आया है बता दे भूमी सरंक्षन वन विप्रभाग में तैनात महिला वन कर्मी ने इसकी लिखत शिकायत वन शेत्र अधिकारी और पुलिस अधिक्षक से की थी आलाकी विभागी महिला निवारण समीती ने इस मामले की जाच की और इसके बाद समीती की जाच में 1 दरोगा को महिला 1 करमी से अभदता और आपत्ती जनक तिपनी करने का दोशी पाया गया समीती की रिपोर्ट को प्रभागिय वन अधिकारी भूमी सनक्षन वन प्रभाग ने वन सनक्षन भागी रती वृत को भेजा और मामले की को गंभीरता से देखते हुए वन सनक्षन के आदेश पर वन दरूगा को निलंबित कर नरेंद नगर वन प्रभाग मुनिक रेती अट विन्द चमोली ने बीती नवंबर 2020 में महिला वनकर्मी में साव साथ अभधर व्यवहार किया था और पहनावे पर भी गलत टिपनी की थी जिसके बाद वन दरूगा को चेतावनी भी दी गई लेकिन वो नहीं माना और कई बार कार्याले के काम के बहाने घर पनाने की उसमे कोशिश की साथ ही वाटसेप पर भी अश्लील मैसेज भेजने लगा और बीती दस जुलाई को विभाग्य भ्रमन में वन दरोगा ने महिला वनकर्मी को गलत तरीके से चुआ और साथ ही अपत्ती चरंक टिपनी भी की हरिद्वार में वन्दना काटारिया के घर के बहार असमाजिक तत्वों की तरफ से पटा के पोड़ जाने पर खुई अभी युक्तों की गिरफतारी को लेकर स्सपी हरिद्वार ने व्रस्ते चानकारी देते हुए बताया है कि ऑलम्पिक में हार के बाद कुछ समाजिक तत्वों ने वन्दना के घर के पास जम का पटा के जुलाए जिसको लेकर वन्दना काटारिया के भाई की तरफ से तहरीर दे कर कारवाई की मांग की गई थी जिसके चलते थाना सेटकुल पुलिस की तरफ से कुछ अभी उक्तों को गिरफतार कर लिया गया है जिन पर उचित कारवाई की जा रही है बता दे ऑलम्पिक में इतिहास रचने वाली बेटी जिसने देश का नाम रोशन किया है ऐसे में जब उसे अपने ही परोसियों की इ इन देश ग्रोहियों ने अपना असली रूप दिखा कर साबित कर दिया कि ने ना तो देश से प्रेम है और ना ही बेटियों से उत्रखंड के चमोली से पहाड तूटने की तस्वीर लगातार सामने रखी है जहां बद्रिनात राष्ट्य राजमाग अठावन पर जोशी मत गोविंद घाट के बीच बल दूआ में पहाड तूटने की खतना हुई पहाड तूटने से चताने तूट कर हाईवे पगिर ग बया है देरदून में पिछले दो साल से केदाना धाम में तीर्थ पुरोहित देवस्थानम बोड को भंग करने के लिए आंदोलन रत है और साड़े 11,000 फिच की उचाई पर मध्य हिमाले में बसे केदाना धाम में फारी ठंड के बीच तीर्थ पुरोहित आंदोलन की आग जलाये हुए हैं बिश्रे दो सालों में सरकार की बुद्धी, शुद्धी के लिए जलाभीशेक, रुदरभीशेक, हवन और नगन अवस्ता में प्रदर्शन कर अपना विरोध जता चुके हैं लेकिन सरकार की तरव से तीर्थ पुरोहितों की मांगों पर सुनवाई नहीं की जा रखी कै, तीर्थ पुरोहितों का कहना है कि बीजेपी सरकार में उनकी सुनवाई नहीं हो रखी कै, ऐसे में अब एक बार फिर तीर्थ पुरोहितों ने धामी सरकार से बोर्ड को भंग करने की मांग की है और उन्होंने कहा कि अगर मांग पूरी नहीं हुई तो उग सब्सक्राइब करने हैं लेकिन सरकार के काम में जूट नहीं रहे हैं और हमारे इस नौईयक साथिम इस पुरुद नहीं आगरा कर दिया है कि हम आने वाले किस दिन बाद जो है आमन अनसल पर जो है तिके दाना धाम में बहर जाएंगे और अभी भी धामी सरकार को जो है इस ततकाल भंग करना पड़ेगा अन्य था यहां पर जाए उगर अंदोलन की चेतावनी देते हैं जैसरी किदार उत्राखन के मुख्यमंतरी पुष्टकर सिंग धामी ने सचीवाले में मुबाइल एप्लिकेशन उत्राखन भुकंप एलर्ट आप का शुभारम कर दिया है उत उत्राखन ये एप बनाने वाला पहला राज्य बन गया है बतादे से जन्ट सुरक्षा में मदद भी मिलेगी साथ ये इस आप के जर्ये भुकंप के दौरान लोगों की लोकेशन भी मिल सकती है वहीं बता दे भुकंप एलर्ट के जर्ये भुकंप से छोतिगरस सरंचनाओ में फसे होने पर सूचना भी दी जा सकती है। उत्राखंट भूकम पैदर टाप को गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। भूकम से अपनी भी शुरक्षिया कर सकें। और अपने सासा, अपने परिवार की और समाज की और प्रदेश की और आसपास की तूरी तरह से शुरक्षिया कर सकें। जिससे कि स्वयम भी सुरक्षित होंगे और सब को सुरक्षित करेंगे। हमारे देश के SOSP प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी जी का जो सपना है केदारपुरी को सवारने का वो जो उनका ड्रीम प्रोजेक्ट है। उसके लिए वो स्वयम लगातार उसकी समीक्षा करते हैं। लगातार निगातार हर तरीके से। हमेशा उनके ध्यान में केदारपुरी रहती है। उसके केदारपुरी का काम हर तरह से गुणमुता पुर्वब हो, समयवद्ध हो और जल्दी पुरा हो। उसके कहीं पर भी निर्माण कोई कमी नगयाए और जो निर्माद कारबार हैं।। जिस समय सीमा के अंदर हूं। उसके लिए मैंने आज अज समीक्षा किये। में पिछले तीन बार भार जाने का प्रियास कर चुगा हूं। लेकिन मौसम के कारण से हमने कारणों से वहाँ पर नहीं जा पाया तो आज में ड्रोन से उसकी पूरी समिक्ष्य की है और हमारा प्रियास है कि जल से जल वो निर्माण पहले समय बद और जो हमने समय सीमा ताई किये उसी समय सीमा पूरे हो और मोदी जी का यहां के लिए सपना है जो उनका ड्रीप प्रोजेक्ट है वो पूरा है देहरदून में मिशन 2022 कोलेकार बीज़ेपी और चिंतन शिविर में दिये गए सुजावो पर अब अमली जामा पहनाने में जुट गई है बीजेपी के प्रदेश कार्याले में प्रदेश अध्यक मदन कौशेक और प्रदेश महामंत्री संगठन अजय कुमार ने OSD और पियारो की बैचक में हिस्सा भी लिया और उन्हें व्योहारिकता कोलेकार टिप्स भी दिये हैं साथे 1222 में कैसे चंता के मन से बीजेपी की छवी को स्वच बनाए ज्वास गेज के लिए OSD और पियारो की क्या भूमी का रहे गेज़ पर भी गुरु मंत्र दिये गए हैं हमारे जितने भी मंत्री गण हैं आयोगो में अध्यक्स हैं या इस परकार का कोई सरकारी दायतों में हैं जिन्होंने पियारो OSD इस परकार के कोई कार्यकरता के रूप में काम करने वाले जितने लोग हैं उन सब की आज एक विशेश रूप से व्रक्षोप है इस व्रक्सोप में आज पूरे दिन की रहेगी जिसमें कहीं वरिष्ट महानुभव का उन सब को मारग बरसन मिलेगा इसमें सामानेता सभी लोगों के साथ बैठ कर किस परकार का आचार, वैवार, सिष्टाचार, किस परकार का हम लोगों को काम करना है क्योंकि चुनाओं की दरश्टी से इनका रोल भी बड़ा महत्तो पूर्ण रहता है चुनाओं में इस समें पांच महिने का जो सेस्काल है इसमें अधिकतर लोग संपर्क करना चाहते हैं मिलना चाहते हैं तो उनका ठीक परकार से आचार, वैवार रहे ठीक परकार से इस्थिती सुलूप में रहे तो इस परकार का एक वातावन बने इस सारे वीशे को ध्यान में रखते हुए आज पूरे दिन की रखसोप है जिनको इस परकार का एक सिष्टाचार बताया जाए प्रति भबाबान चात्र चात्र को सेंथिल अबुदाई कुर्ष स्वरिष्ट पुलिस अदिक्षक हरिद्वार की तरफ से उत्साह वर्दन के लिए पुलिस गादन स्कूल में शातर चात्राओं को प्रोस्कत भी किया गया है इसका दिरिक्त वर्ल्ड इंवर्णमेंट डे और इंट्रनाशनल डे अगेंस्ट ड्रग अब्यूस इसमें जो स्लोगन पॉस्ट अबने किया था उसी बच्चा को भी आज अपने प्रसकार किया है और बच्चे को दर मांगा थे कि स्कूल का कुछ करन प्लस और प्लस टू का ह होना चाहे करको उसको भी हम प्रस्ता उतार करके सीवेस्ट को बेज दी गई है उसका इंट्रा सेक्ट कारिया जो हमने प्रारम कर रहे हैं अन्शी गरावत है मैं स्टेंस में 94 परसेंट से पास ही नहीं हूं मेरी मुद्पाब करता है पढ़ाई में सब्सक्राइब करते हैं तीरंगर जंडा जिस शान से लहराता है उसे देखकर हर भारतवासी का देल भावो से भर जाता है देश के प्रती समरपन और प्रेम का संचार मन में होता है इसी भाव को प्रेरेत करने के लिए त्रिवेणी खाट पुरिचकेश में M.D.A. की तरफ से स्थापित 101 फीट उचे राष्ट्य धज तिरंगे का अनावरन उत्राखन विधानसवा ध्यक्ष प्रेम चंदर अगरवाल और नगर निगम की मेयर अनिता ममगगाई ने किया है वहीं इस मौके पर तिरंगे को सलामी भी दी गई पता दें कि हर दिन गंगा मा के उद्गोच से गुझने वाला त्रिमेणी खाट देश भक्ति किनारों से गुझता हुआ नसरायगा वहीं मौझूदा लोगों की आँखों में तिरंगे को फैरता देख एक अलग ही चमक भी दिखी पता दें कि तिरंगा जंडा 101 फिट उचा और 20 फिट चोडा और 30 फिट लंबा बनाया गया है इसके साथ छंडे के लिए फोकस लाइट्स भी लगाई गई हैं जिसका सीधा फोकस तिरंगे पर पड़ेगा जिसकी रोशनी में देश का राष्ट्य ध्वज खूबसूरत नसरायगा पहले मैं आज तर्मेनिगार जहां हमारे रिशिकेश की जिसे हम लोग घंदेश तिली कहते हैं उस पर 101 फिट तिरंगे का आज अनावरन हुआ है उसके लिए सभी को बहुत बदाई देता हूँ और जिस परकार से आपने जाना होगा कि 16 अक्टूबर 2020 को मैंने अपने विधान सभा के अंदर भी सम्विधान दिवस के दिए वहां इस परकार का काम किया आज यहां कर रहा हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि यह हमारे आनवान शान का परतीक है तमाम उन रणबाकरों को तमाम शहीदों का नमन कर रहा हूँ और मैंने आज जितनी भी बाते आज कहीं शहीदों के बारे में मैं उस बात को जोडते वे कह सकता हूँ कि ये हमारे मात्र एक कपड़े का टुकड़ा नहीं है ये हमारे आनबानशान का परतीक है यहाँ विशु के अनेकों लोग जब आएंगे यहाँ की सुंदर्ता, यहाँ पतित मावनी गंगा के तट पे आगे आजमन करना उसमें सनान करना ये साथ जब यहाँ की भव्यता देखते हैं आपने देखा कि दो क्रोड की लागे से ये त्रमेणी गायट के सुंदर्ता काम हुआ मैंने ड्राइम बना ये प्लेट फॉर्म उससे पहले बना ये को काम मेरे दोरा इस ही स्थान के लिए हुए आज उसमें एक इजाफा और हुआ है और मैं तो आज इस बात के लिए के और खुश हूँ कि जहां पांच अगस्त को आप हमारे देश के मानने परधान मंत्री जी ने आपने लोक सबाग अंदर जब घोशना की थी कि जम्मू काश्मीर से 13375 से हटाई जाएगी वो अतियासिक छण उसके बाद राम मंदिर का शीला पूजन यानि राम मंदिर निर्मान का रास्ता साफ हुआ वो ही पांच अगस्त को एक साल पहले तो सभी बातों को लेकर मैं कह सकता हूँ कि पांच अगस्त हमेशा अमर रहेगा हमारे भारतियों के लिए उसके में बहुत बदाई दे रहा है सबसे पहले मैं पुड़े सहर वास्तों को बहुत बदाई देती हूँ कि जो हमारे आन बान सान का परतिक 101 फिट उंचा राष्ट द्वज जो हाज हमने तिर्वेणी घाट पर लह रहा है जिसके लिए कि मैं लगतार परियास रत थी और मैं चाहते हूँ कि इस पतीत पावनी मा गंगा के तट पर जो भी आए वो इस अपने राष्ट द्वज का भी कि दार करें उसके नीचे बैठके वो अपने राष्ट भक्ति की अनुवती मैसूस करें आज वो सोबा वो दिन आया यहां पर क्योंकि पांच अगस्त मैं मानती हूँ कि बहुती 83 तारिक हमारे लिए है उसमें चाहे दारा 375 से हटने का हो सर्जिकल इस्ट्राइक का हो राम जनम मंदिर का राम जनम भूमी में जो मंदिर निर्मान के तारिक का जो फैशला आया वो पांच अगस्त हमारे लिए या आज के दिन जो की 41 साल बाद हमने होकी में रज़त पद करते हैं ने सरकार को नोटिस जारी कर जवाब तलब भी किया है जिसकी अगली तारिक 18 गस को नियत की गई है पिथोरगर के जिलादिकारी डॉक्टर आशीश टुखान ने जिलादिकारी पिथोरगर के पद पर अपना कारेभार ग्रहन कर लिया है सबसे पहले जिलादिकारी की तरफ से मुख कोशागर में से दविती तालत का निरिक्षिन कर चार्च लिया गया इसके बाद जिलादिकारी ने अपनी कार्याले कक्ष में जनता की समस्याइं सुनी और उनके निस्तारण के संबंदेद विभागों को निर्देश भी दिये वहीं जिलादिकारी की तरफ से जिलाकारयाले की कई पटल प्रभारियों से शाष्किय कारों की जानकारी लेते हुए आवशक निर्देश भी दिये गए हैं नयनितार सरोवर नगरी और उसके आज पास मौसम वग्यानिक की भविश्यवानी सटीक साबित होती जा रखी है आज सुबा से ही आसमान में घने पादल चाय हुए हैं और लगातार बारिश का दौर जारी है जिससे परचकों से लेकार सानिय लोग भी अपने अपने घरों में रहते हैं वहीं आने जाने वाले लोगों को परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है यहां स्कूलों के खुलने से छात्र छात्रों को भी तमाम परिशानियों का सामना करना पड़ रहा है और यहां बता देंकी बारिश के चलते दो शहरी मार्ग और शे गरामीन मार्ग बंद रहे जिसको खुलने की विवस्ता की जा रही है अपना उत्राखन में आज के लिए बस इतना ही आप देखते रहे है निउस वर्ल इंडिया